हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो मोना फिटनेस चैनल, आज जो हम आसन करेंगे वो वारियर पॉस वन एंड टू आसना रहेगा, मिन्ज इसको वीरभदर आसना भी कह सकते हैं, तो आपने वारियर वन पॉस आसन करना है, तो आपने सीधा खड़ा हो जाना है, दोनों लेक्स को वाइड करें, इक्वल डिस्टेंस में और दोनों हाथों को इक्वल उठाते हुए, जो आपका राइट लेग है, उसको थोड़ा सा बेंड करें, होल्ड करने का कोशिश करें, गहरा लंबा सांस लें, होल्ड रखें, इक्वल डिस्टेंस में अपने आर्म्स को रखना है, बापिस पोजिशन में आना है वैसे ही, फिर आपने लेफ्ट साइड टर्न करना है, और आपका जो लेफ्ट लेग रहेगा, उसको हाफ बेंड करत हुए, दोन और जो आम्स हैं, उनका एक पर डिस्टेंस रखना है, अपने ब्रेथ को होल्ड रखें, और फिर रिड्लीस कर दें, तो बैसे ही आपने इसको करना है, फाइब ब्रेथ तक आपने एक पोजिशन पे होल्ड रहना है, और फिर गहरा लंबा सांस लेते हुए, ब फिर से डिटर्न आपने राइट टू लेफ्ट करना है, आम का जो स्टैंडिंग पोजिशन जो रहेगा, वो एक उल डिस्टेंस में रखे, अगर आपको लग रहने हो रहा तो आप बैक टर्न करके, आप उसको घर्दन से आप देख सकते हैं कि इक उल डिस्टेंस है की नही तो आपने ये वला जो आसन है, आपने इसको कंटिनूसली रिपीट करना है, अगर लगे कि थोड़ा टाइट है तो आप इसमें थोड़ा बोडी को रिलाक्स दे और फिर सो कंटिनूसली आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं, तो वारियर वन जो पॉस है, इसको करने से हमारा जो जो स्ट्रेंथ है, उसमें हमारा स्ट्रेंथ होता है, और जो हॉल बोडी जो स्टैमिना है, वो हमारा जो लेग मसल्स में जो स्टैमिना है, वो इंक्रीज होता है, और लेग में भी और आम में भी हमारा जो स्ट्रेंथ जो है, मसल्स का, वो भी इंक्रीज होता है, तो य स्टैंडिंग पोजिशन में बॉडि को रिलाक्स करते हुए ही आप ये व्ला कंटिन्यू करें को आप वी आप इस आसना में 5 to 10 टाइम भी आप कर सकते हैं या उससे ज्यादा भी आप इसको कंटिन्यूसली आप इसको स्टार्ट कर सकते है तो वैसे ही आपने इसको फिर से रिपीट करना है यह वाला आसन करते वक्त आप यह ध्यान रखे कि बोड़ी को ज्यादा आपने स्ट्रेन नहीं देना है लोकर र्लैक्स होते ही यह वाला आसन करें और इंज्वाई के साथ करें तो इससे थे बोडी का जो चामिन हैं वो भी अच्छा बनता है स्ट्रंट अच्छी बनती हैं और अगर जब आपको लगे की अच्छे से आप इस में फिट हो गए है तो आप इसको और भी इसका टाईं जो है इंक्रीज कर सकते हैं अभी हम जो बोडी को धोडा रिलाक्स करें अभी हम warrior pause का second आसन करेंगे तो आपने बैसे ही सीधे खड़े हो जाना है equal distance में अपने arms को रखे hold करने का कोशिश करे और ये वाला जो रहेगा इसमें आपने prayer pause में आपने खड़े रहना है जैसे कि आपका जो right leg है उसको half bend करते हुए और जो left है उसमें बैसे ही wide करते हुए distance में रहे अपने breath को hold रखे कुछ देर के लिए और hold करें इसे हमारा leg muscle strong होगा वैसे ही prayer pause में आपने खड़े रहना है और फिर आपने right to left आपने turn कर देना है वैसे ही फिर से आपने inhale करें और फिर वैसे ही position में hold रहने का कोशिश करें बैसे ही रिटर्न आपने इसमें पुजिशन में आना है और यह वाला जो आप इस पॉस्चर में आप फाइफ टू टैम आप इसको continue कर सकते हैं या फिर और बी जादा आप इसको continue कर सकते हैं वन टाइम जो आपने एक पुजिशन में खड़े रहना है उसमें फाइफ रहत तक आपने एक पुजिशन में खड़े रहें और फिर जब बापिस आए तो एक्जेल कर दें अपनी बोड़ी को जादा स्ट्रेंड ना दे लेक्स को जब आप रिटर्न में आए मिन सेंटर में तो बोड़ी को बिल्कुल रिलाक्स करते हुए आपने यह जो स्टेप्स हैं वह आपने रिपीट करने हैं और इसली आप बापिस पुजिशन में आए तो आप यह जो स्टेप्स हैं वह आप फाइब टू टेंट टाइम आप कर सकते हैं या उससे भी ज़्यादा आप इसको कंचिन्यू कर सकते हैं गयरा उलमबा संस लें वैसे ही पुजिशन में आप लुज रखे प्रेयर पॉस्व में यह वौड्यो का सेकंड श्टेप है और फिर बापीस पुजिशन में आजायें बॉडि को कुछ देर के लिए शेक करें स्ट्रेच करें इससे हमारे बोड़ी में जितना भी स्ट्रेस में आया होगा बोस में काफी रिलाक्स मिलेगा बोड़ी को थाड़ा मोमेंट दें अगर आप डेली रूटीन में वारियर पॉस वन एंड टू आप आतना करते हैं तो बोड़ी को बहुत जादा वेनिफीट मिले अगर तो आप इनको आसनास को कंचिन्यू कर सकते हैं आई हॉप गाइज आज आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो मिलते ही नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गाइस स्टे फीट स्टे हल्दी बबाए टेक क्यार